नमस्कार दोस्तों, तो कैसे आप लोग। तो सैमसंग ने अपना नेक्स्ट जनरेशन फ्लैगशिप स्मार्टफोन आज लॉन्च कर दिया है। इसका नाम है exynos 1080। तो इस video में हम देखेंगे कि जो exynos 1080 लॉन्च हुआ है ये कितना पावरफुल है बाकी के एंड्रॉयड प्रोसेसर के मुकाबले, मतलब इसमें हमें क्या क्या फीचर्स मिलता है, क्योंकि ये दरअसल वही प्रोसेसर होगा जो कि इंडिया में जो गैलेक्सी एस सीरीज या फिर नोट सीरीज का स्मार्टफोन मिलेगा उसमें हमें मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का video बिना कोई वक्त के। आज का video शुरू करने से पहले अगर आप gadget world चैनल पर नए हैं और ऐसे video आगे भी देखना चाहते हैं तो gadget world चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो exynos 1080 ये दरअसल जो exynos 990 लॉन्च हुआ था उसका डायरेक्ट अपग्रेडेड वर्जन है। और इस प्रोसेसर का एक और खासियत है कि एंड्रॉयड मार्केट में, मैं हुआवे के बाद मैं नहीं कर रहा हूँ, कि एंड्रॉयड मार्केट में अवेलेबल सबसे पहला 5 नैनोमीटर आर्किटेक्चर वाला प्रोसेसर है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसका फैब्रिकेशन प्रोसेस है 5 नैनोमीटर। अगर इसके सीपीयू आर्किटेक्चर के बारे में बात करें, जैसे कि आप देख सकते हैं ये processor one plus three plus four core architecture में डिवाइडेड है। इसमें एक हाई परफॉर्मेंस जो कि latest generation Cortex A seventy eight core है जिसका स्पीड है टू पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज, तीन medium performance Cortex A seventy eight core है जिसका स्पीड है टू पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज और चार low performance Cortex A fifty five core है जिसका स्पीड है टू पॉइंट जीरो गीगाहर्ट्ज। तो इसका मतलब सैमसंग ने इस बार एकदम लेटेस्ट जनरेशन प्रोसेसर कोर इस्तेमाल किया है, लेकिन मुझे लगा था कि शायद इसमें कोर्टेक्स एक्स वन कोर इस्तेमाल होगा, लेकिन वो वाला कोर इसमें नहीं इस्तेमाल किया गया है। और इस प्रोसेसर में मुझे एक और डिसएडवांटेज लगा कि मुझे लगा था जो भी फ्यूचर में फाइव नैनोमीटर वाला प्रोसेसर आएगा सभी के सभी थ्री गीगा स्पीड को पार करेगा, लेकिन exynos 1080 ने ऐसा नहीं किया है। अगर इसके ग्राफिक्स कार्ड के बारे में बात करें तो इसमें हमें माली सीरीज का जो लेटेस्ट जी सेवेंटी एट सीरीज का ग्राफिक्स कार्ड वो मिलता है, वो भी M P ten. M P ten मतलब इसमें हमें टेन कोर ग्राफिक्स कार्ड मिलता है, लेकिन इसमें भी सैमसंग ने थोड़ा सा कंजूसी किया है। अभी मैं आपको एक चार्ट दिखाऊंगा जिसमें मैं आपको किरिन 9000 और किरिन 9000E ये दोनों प्रोसेसर को दिखाऊंगा। जैसे कि आप देख सकते हैं इस दोनों प्रोसेसर में हमें माली जी सेवेंटी एट ग्राफिक्स कार्ड मिलता है, मतलब एकदम लेटेस्ट जनरेशन। लेकिन लेफ्ट वाले में हमें मिलता है 24 कोर ग्राफिक्स कार्ड, लेकिन राइट वाले में हमें मिलता है 22 कोर ग्राफिक्स कार्ड। मतलब इस ग्राफिक्स कार्ड का मैक्सिमम 24 कोर तक का हो सकता है, लेकिन सैमसंग ने उतना ज्यादा ग्राफिक्स पावर इसमें नहीं ऐड किया है। अगर इसका डिस्प्ले के बारे में बात करें तो देख सकते हैं कि अगर ये display quad H D plus resolution में काम करता है तो ये नाइन्टी हर्ट्ज पे काम करेगा, और अगर ये नॉर्मल फुल एच डी प्लस पे काम करता है तो ये आपको 144 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट देगा। अगर इसके नेटवर्क के बारे में बात करें तो इसमें हमें फाइव जी में मैक्सिमम 5.1 Gbps तक का स्पीड मिलेगा और अपलोड स्पीड मिलेगा मैक्सिमम 3.67 Gbps तक का। अगर बाकी के नेटवर्क के बारे में बात करें तो इसमें हमें एकदम लेटेस्ट ब्लूटूथ 5.2 का सपोर्ट मिलता है, वाईफाई 6 का सपोर्ट मिलता है। और अगर जीपीएस सिस्टम की बात करें तो इसमें हमें जीपीएस, ग्लोनास, बेइदू, गैलीलियो बाकी सभी के सभी जीपीएस सिस्टम मिलता है, लेकिन इंडिया का खुद का नेविक सिस्टम को छोड़ के। कैमरा डिपार्टमेंट में इसमें पिछले बार से थोड़ा सा इंप्रूवमेंट है। जैसे कि आप देख सकते हैं इस बार इसमें सिंगल कैमरे में 200 मेगापिक्सल तक का सपोर्ट है और डुअल कैमरे में 32 मेगापिक्सल तक का सपोर्ट है। सैमसंग ने इस प्रोसेसर में ये जो 200 तक का सपोर्ट दिया है। इसका मतलब यही होता है कि जो कुछ दिन पहले र्यूमर आया था कि 2021 साल के अंदर सैमसंग अपना डेढ़ सौ मेगापिक्सल वाला सेंसर लॉन्च करेगा, तो मुझे लग रहा है कि उस सेंसर को फिट करने के लिए ये प्रोसेसर लॉन्च किया गया है। अगर इसके वीडियो प्लेबैक के बारे में बात करें तो इसमें हमें मैक्सिमम 4K video 60 FPS पे हम एनकोड और डिकोड कर सकते हैं और इसके अलावा हमें H D R ten plus display का भी सपोर्ट मिलेगा। अगर इसके रैम के बारे में बात करें तो इसमें हमें maximum L P D D R five RAM तक का सपोर्ट मिलता है और स्टोरेज में एकदम latest generation U F S three point one तक का स्टोरेज का सपोर्ट मिलता है। और अगर इस प्रोसेसर के साथ सबसे पहले स्मार्टफोन की बात करें तो कि वीवो एक्स सिक्सटी नाम का एक स्मार्टफोन अगले एक महीने के अंदर लॉन्च होगा, जिसमें हमें ये exynos one zero eight zero processor देखने को मिलेगा। और ये भी न्यूज आ रहा है कि हो सकता है ये वाला प्रोसेसर एक एक्सक्लूसिव प्रोसेसर होगा वीवो एक्स सिक्सटी सीरीज के लिए। तो अगर मैं इस वीडियो के आखिर में अगर मैं अपना ओपिनियन दूं तो सैमसंग ने कहा है कि ये दरअसल एक फ्लैगशिप प्रोसेसर है, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये दरअसल फ्लैगशिप नहीं, एक अपर मिड रेंज का प्रोसेसर है। क्योंकि आपने देखा होगा रिसेंटली सभी के सभी जगह से ये न्यूज आया था कि जो स्नैपड्रैगन 878 आने वाला है उसमें आपको मिलेगा एक्स वन कोर, मतलब कोर्टेक्स एक्स वन कोर और एक बिल्कुल नया जनरेशन का ग्राफिक्स कार्ड। जो सैमसंग का प्रोसेसर आएगा जो कि होगा exynos 2100, उसमें भी आपको कोर्टेक्स एक्स वन सीरीज का प्रोसेसर मिलेगा और ग्राफिक्स कार्ड की बहुत ही हाई पावर का होगा। तो इसलिए मुझे लग रहा है कि ये जो प्रोसेसर लॉन्च हुआ है ये दरअसल एकदम टॉप लेवल का प्रोसेसर नहीं, थोड़ा सा मिडिल मतलब थोड़ा सा हायर मिड रेंज का प्रोसेसर लॉन्च हुआ है, लेकिन फिर भी उस हिसाब से भी ये प्रोसेसर बहुत ही परफेक्ट प्रोसेसर है, क्योंकि इसका antutu score भी है सेवन लाख के आसपास। तो इस जगह पे मुझे यही चीज लग रहा है कि ये जो नेक्स्ट exynos 2100 आने वाला है उसमें दो चीज में इंप्रूवमेंट होगा। पहला तो जो एकदम मैक्सिमम कोर वो हमें मिलेगा कोर्टेक्स एक्स वन कोर, जिसका स्पीड होगा थ्री गीगा से भी थोड़ा सा ज्यादा। अगर ग्राफिक्स कार्ड की बात करें तो उसमें हमें माली जी सेवेंटी एट मिलेगा, लेकिन वो होगा ट्वेंटी फोर कोर वाला ग्राफिक्स कार्ड। और अगर जीपीएस की बात करें तो उसमें नेविक का सपोर्ट भी मिलेगा। वैसे इस वीडियो के नीचे आप मुझे जरूर कमेंट करना कि आप exynos 1080 के साथ कौन से फ्लैगशिप प्रोसेसर का कंपैरिजन देखना चाहते हैं, तो उसके ऊपर वीडियो में एक दो दिन में जरूर बनाऊंगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.